तो वही चलते हैं बड़ी खबर क्यों? अब इस वक की बड़ी कबर आपको उपोपाल से समधार से होगे दो अस्पताल तो बड़ी खबर आपको पॉपाल से बता रहे हैं जहां पर पॉपाल में अभीब गंज और पॉपाल स्टेशन पर होंगे दो अस्पताल तो वही रेल्वे कोच को बनाया जाएगा मिनी हॉस्पिटल तो यहां पर पॉपाल और हवीब गंज स्टेशन पर दो अस्पताल होंगे और वही रेल्वे कोच को बनाया जाएगे 25 अप्रेल से शुरू होंगे दोनों जगा मिनी हॉस्पिटल और इसी खबर पर हमारे साथ पॉपाल से मताता कुशन देवेदी जड़ चुके हैं इसना जी आप जाना चाहेंगे कि यहां पर स्टेशन पर अस्पताल बनाने की पहले आवश्टरू हुई है तो ऐसे में क्या कुछ विवस्था हैं वहां पर रहेंगे बिल्गुल रहने हैं कोरोना के कारण कोरोना संक्रमन के कारण विश्टल्टी के हालात अप मत्रदेशन देखलते जा रहे हैं उसको देखते हुए अब मतलब खालात इतने बीभत्त हैं कि लोगों को ना तो बैड मिल जा है और ना ही ऑक्षियन और जो जरूजी सुगदा हैं वो ऐसे में अब सरकार ने जो फैसल लगिया है बोपाल और हविश्टेशन पर कोच के अंदर दो मिनी अस्पताज शुरू करने का फैसल लगिया है एक अस्पताल में 107 बिस्तर होंगे जो ऑक्षियन सपोर्ट वाले होंगे अमोमन यही एक बड़ी समस्यादी की अनग्या कि यहां पर अस्पताल में बैठ बोटे थे लेकिन वहां पर ऑक्षियन सपोर्ट की कोई विवस्था नहीं थी ऐसे में अब सरकार में कहत लगिया ह पर अस्पतालों को शुरू करने की योजना है और 320 मरीजों की भरती करने की सुबदा होगी कि दो अस्पताल होगी एक सो साथ मरीज दो अस्पतालों होगे और इस तरिके से 320 मरीजों को यह फैसलिटी में इसके अलाबा मॉबाइल आइसोलेशन जो कोच है उनको भी पूरी तरिके से सकते तैयार किया जा रहा है जो रेलवे में कुछ पोच यह अपने दिल्ली को देगी होगे अब वो कलक्तर ने एक वार पिर से रेलवे को लिखा है और इसके बाद अब वो मॉबाइल आइसोलेशन पोच यह उना होगी और इसके बाद लोगों के बड़ी राहत म पर तो अस्पिताल बनाए जाएंगे साथ ही यहाँ पर मॉबाइल कोच होंगे और यह अस्पिताल 25 अप्रेल से शुरू हो जाएंगे तो वहीं आपको बताते हैं कि यहाँ पर 40 मॉबाइल कोच बनाए जाएंगे इससे जो है लगभग 320 मरीजों को बेड मिल पाएगा और आज मिल पाएगा